नमस्कार, आप देख रहे हैं Kinni Times. तो नजर डालते हैं दिन भर की बड़ी खबरों पर।
दिल्ली के fatehpur beri पादरी की बेरहमी से पिटाई, जय श्री राम बोलने को मजबूर किया, केस दर्ज। राजधानी दिल्ली में एक पादरी ने आरोप लगाया कि अज्ञात व्यक्तियों के ग्रुप ने उन्हें पीटा, अपमानित किया और jai shri ram का नारा लगाने के लिए मजबूर किया। ये घटना बीते 25 फरवरी को दक्षिण दिल्ली के फतेहपुर बेरी में हुई। दिल्ली पुलिस ने इस मामले में संज्ञान लेते हुए अज्ञात लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। अतिरिक्त पुलिस उपायुक्त दक्षिण हर्षवर्धन ने कहा कि शिकायत के आधार पर हमने अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 365, गुप्त रूप से और गलत तरीके से व्यक्ति को बंधक बनाने के इरादे से अपहरण करना, 323 स्वेच्छा से चोट पहुंचाने के लिए सजा, 341 गलत प्रतिरोध के लिए सजा और 34 सामान्य मंशा की पूर्ति के लिए कई व्यक्तियों द्वारा किए गए कार्य के तहत प्राथमिकी दर्ज कर ली है। मामले की जांच जारी है। पुलिस अधिकारियों के अनुसार पादरी टेट ने अपनी शिकायत में आरोप लगाया कि 25 फरवरी को जब वो अपने एक दोस्त से मिलने के बाद काम पर जा रहे थे, तब अज्ञात व्यक्तियों के एक समूह ने उन्हें परेशान किया और jai shri ram के नारे लगाने के लिए मजबूर किया। अधिकारियों के मुताबिक टेट ने यह भी आरोप लगाया कि हमलावरों ने उनके साथ मारपीट की, उनकी बाइबल छीनकर उसे फाड़ने की कोशिश की और उनके हाथ पैर तोड़ने की धमकी भी दी।
तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए Kinni Times के साथ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।